प्रधान मंतरी आबास सेंडी के महसिन गाउं का है जहां पर एक परिवार ऐसा भी है जो एक एक दाने के लिए मोहताज है खेती ना होने के कारण परिवार का मुख्या मज़ूरी करके अपने बच्चों का पेट पाल रहा है लेकिन फिर भी उसे परधान मंतरी आबास के लिए गेहू जेवरबा बरतन बेच का रुपए देने पड़े इतना सब कुछ देने के बाद भी उसे नहीं मिला आबास तीन साल बीच जाने के बाद भी गरीब परिवार परधान मंतरी आबास की रहा ताक रहा है गरीब परिवार एक तूटी जोपडी में अपना गुजारा कर रहा है पीडित की माने तो परधान ने आबास के नाम पर 15,000 रुपए की मांग की थी गरीब के पास रुपए ना होने के चलते गेहूं जेबरबा बरतन बेच कर 8,000 रुपए ही जुटा पाया जो परधान को दे दिये लेकिन तीन साल बीच जाने के बाद भी परधान ने आबास नहीं दिया पीडित परिबार दरदर की ठोक रिखाने को मजबूर है पीडित परिबार एक एक दाने के लिए मोहताज है वही परधान अपनी दबंगई पर उतारू है जिसके चलते ना तो आज तक गरीब का पैसा वापस किया और ना ही परधान मंतरी आबास ही दिया वही परशासन चुपी साधे बैठा है जिम्मेदार अधिकारी जानते हुए भी अंजान बन रहे है अब ऐसे मैं गरीब पीड़ को कैसे मिलेगा ने आए अब क्या चाहती है अब क्या चाहती है हम कालूनी हमका मिलाई अच्छा आवास आथए तैंग आपका नम अर्ण बेटी यह प्रधान को ना है मैं त्रव जटी गुंजेश हे हन् गुंजेश लाहने कभनék तरना तो चाप जाह रही नहीं। तो वे 7000 फिर देहन नहीं हो कहा आवास दिया गया कहा आवास देबही नहीं करें कहने गुंज़श बने तो दीवा नहीं बने तो तो फिर वह गया है तीन साल नहीं आपका नाम? सागा